Good morning everyone, welcome back to my channel. मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है और जो न्यू सब्सक्राइबर हैं उनका हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों ये है रात की क्लिपिंग। जी हाँ, हम एक नाइट ट्रिप पे जा रहे हैं जो कि जबलपुर में ही बना हुआ एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा प्लेस है। नया है, नई चीज़ें हैं, तो सोचा कि आप लोगों के साथ उसे ज़रूर से मैं शेयर करूँ। और हाँ, रात के टाइम में ही इसे देखने, सुनने, घूमने का सबसे ज़्यादा आनंद आता है। तो आप लोग भी चलिए मेरे साथ और देखिए क्या-क्या है यहाँ पे। सो, हम सभी लोग निकल चुके हैं क्योंकि गर्मियों का दिन है, इसीलिए थोड़ा गर्मी थम जाने का इंतज़ार हम करते हैं। और ये है पाटन में, जबलपुर के पाटन में बना हुआ एक बहुत ही विशाल मंदिर हनुमान लला का है। और कुछ इस तरह का इसका मेन गेट है। ये एक कॉलोनी में बना है दोस्तों और ये इतना ब्यूटीफुल बना है कि मैं आपको शायद वर्ड्स में इतने अच्छे से नहीं बता पा रही हूँ। यहाँ साफ-साफ इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है कि आपको जो रोड बनी है उसी पे चलना है, घास पर नहीं चलना है। और उत्कर्ष जिद कर रहे हैं कि उनको सिर्फ घास पर ही चलना है और मैं उनको समझा रही हूँ कि आप ऐसा नहीं कीजिए। और बच्चे हैं, बच्चे तो शैतानी करते ही हैं। खैर, velly लुक इसको दिया गया है दोस्तों, घाटी लुक दिया है और वो बहुत अच्छा लग रहा है। धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप टर्न करके हम ऊपर जा रहे हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है। ऐसा हम लोगों ने घुमावदार रास्ता जो है अभी अमरकंटक में देखा था और वही यहाँ इस टेम्पल में बना हुआ है। इस टेम्पल की स्थापना तो अभी रिसेंटली ही हुई है, लेकिन यहाँ पे जो है इसकी रख रखाव, इसकी साफ़ सुथरी व्यवस्था, सारा सब कुछ देख के मैं ज़्यादा इम्प्रेस्ड हुई हूँ दोस्तों। और आसपास का वातावरण आप देखिए कि कितना जगमग जगमग हो रहा है, इसलिए यहाँ पर रात में आने में सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। हालांकि किसी टाइम मैं मॉर्निंग में भी यहाँ लेकर आऊँगी आप सबको और तब मैं यहाँ पे देखूँगी कि नज़ारे मॉर्निंग के टाइम में क्या होते हैं। खुलने और बंद होने का समय हमने देख लिया है। दूसरी बात, हर ट्यूसडे और सैटरडे को यहाँ हनुमान लला का भोग होता है। बाकायदे सारे लोग आते हैं और बहुत व्यवस्थित बैठ के यहाँ पर सभी खाते हैं। और खाने में कुछ रिस्ट्रिक्शन नहीं है, हनुमान लला छोला चावल भी खाते हैं, छोले भटूरे भी खाते हैं। जैसी भक्तों की श्रद्धा, हनुमान जी वो प्रसाद ग्रहण कर लेते हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पर अपनी फैमिली के साथ आए हैं। दर्शन पूजन करने के बाद सभी ने पेट भर के यहाँ पर खाना खाया है और बहुत इत्मीनान से अपना टाइम स्पेंड किया है। और मैंने चूँकि ऐसा मंदिर तो मैंने पहली बार ही देखा कि इतनी अच्छी व्यवस्था खाने पीने की। भोग तो मैंने कई बार देखा है, भंडारा मैंने कई बार देखा है, लेकिन व्यवस्था की मैं कायल हो गई हूँ। बहुत सुंदर व्यवस्था है और मैं पूरा घूम घूम के एक्सप्लोर कर रही हूँ कि कहाँ क्या बना हुआ है। परिक्रमा करने का मेरा मन था, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि परिक्रमा के लिए कोई व्यवस्था नहीं है और इतनी लाइटिंग थी कि मैं डर रही थी, लोहे की ग्रिल वगैरह, तो मैंने बच्चे को भी मना किया कि आप वहाँ पर मत जाओ, बिना जाने सुने कुछ भी चीज़ नहीं करनी चाहिए। हालांकि इतना सुंदर प्लेस है और यहाँ पर बैठने की व्यवस्था है, हवा बहुत तेज़ चल रही है तो बहुत बहुत सुंदर लग रहा है। और ऊपर से नीचे का नज़ारा तो क्या मैं बोलूँ, शायद मेरा कैमरा बहुत अच्छे से कैप्चर नहीं कर पा रहा है, बहुत क्लियर नहीं ले पा रहा है रात की वजह से, लेकिन बहुत बहुत सुंदर है।
और ये जो घाटी वाला रास्ता है ना, ये तो मुझे, मैं इसकी कायल हो गई हूँ। <laughs> और मॉर्निंग वॉक के हिसाब से भी ये बहुत सुंदर है। आ, आप आराम से यहाँ पर आकर अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं। और हाँ, कुछ खर्चा नहीं, कुछ नहीं, बहुत आराम से आप घूमिए, बहुत इत्मीनान से आप घूमिए। सो हम लोगों ने भोग ग्रहण किया और हम लोगों ने जो चढ़ावा हमें चढ़ाना था वो चढ़ा दिया, क्योंकि हम ट्यूसडे को आए थे। ट्यूसडे और सैटरडे को ही ये सारी व्यवस्थाएं होती हैं। बहुत सारे पंडित पुजारी लोग लगे हुए थे, भोग देने के लिए भी अलग से व्यवस्था की गई थी। तो सारा सब कुछ नॉलेज पूरा लेके मैं यहाँ से निकल रही हूँ, ताकि कभी इन फ्यूचर मुझे अपनी तरफ से कुछ करवाना हो तो मैं इत्मीनान से करवा सकूँ। और देखिए लौटते टाइम भी बहुत अच्छा लग रहा है, जगमग जगमग पूरा रास्ता है। हालांकि ग्रीनरी जहाँ पर है वहाँ पर कुछ अजीब सी टाइल्स लगी हुई है, सो अभी रात में तो उतने अच्छे से नहीं दिखेगी। जगह जगह प्लांट्स में लाइटिंग की गई है और उसी से लगा हुआ ये ब्यूटीफुल सा गार्डन है, जिसमें इन महोदय को देख के हम लोग आ गए हैं। और ये कुछ पत्थरों से बना हुआ, रस्सी से इसे रोक कर रखा गया है। सो उत्कर्ष तो इसे देख के पहले डर रहे थे, और चूँकि उसके ऊपर आंख मुंह नाक नहीं है तो ऑब्वियसली बच्चे तो डरेंगे। खैर, तो हम इस गार्डन में भी लगे हाथ जा रहे हैं जो बिल्कुल मंदिर से लगा हुआ है। और ऊपर से देखने में तो ये गार्डन बहुत सुंदर लग रहा था। अब अंदर चल के देखते हैं कि ये गार्डन कैसा है। और सुना है जो यहाँ पे केयर टेकर थे उन्होंने बताया कि यहाँ पर योगा, जिम सब कुछ है, आप अंदर जाके एक बार विज़िट कीजिए। सो हम उनके कहने पे हम यहाँ आए हैं देखने के लिए। मंदिर तो ब्यूटीफुल था ही, रियली में ये गार्डन भी बहुत ब्यूटीफुल है। और यहाँ इतनी शांति है, इतनी प्यारी हवा है, ग्रीनरी देख के तो वैसे ही मन लहालोट हो जाता है। सो हम पूरा एक राउंड लगाते हैं इस गार्डन का, क्या-क्या है। और फाउंटेन देखकर उत्कर्ष दौड़ गए हैं। और फाउंटेन में सबसे अच्छी व्यवस्था यह है कि उसके दो तीन स्टेप बने हुए हैं और सेकंड वाले में उत्कर्ष जाने की ज़िद कर रहे हैं क्योंकि वहाँ थोड़ी-थोड़ी बौछार आ रही है और मुझे डर लग रहा है कि हम भीग जाएंगे तो हमें थोड़ी इसी हवा में घर वापस जाना है। लेकिन ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर भी हम लोगों ने टाइम स्पेंड किया, एंजॉय किया। और जगह-जगह बहुत ही सुंदर-सुंदर से पत्थर रख के सीढ़ी बनाई गई है। बहुत सारे यहाँ पर पशु पक्षी बनाए गए हैं जिनको मैंने कैप्चर पता नहीं किया है कि नहीं, बट आंखों से मैंने देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा। सबसे ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि यहाँ पे ना सुंदर सुंदर लाइटिंग लगी हुई है जिससे ये जगमग जगमग कर रहा है। कुछ इस तरह का जो है फाउंटेन है और आसपास दो तीन मूर्तियाँ बनी हुई हैं, कुछ एनिमल्स बने हुए हैं। सो ओवरऑल ये भी सच्ची में बहुत सुंदर, बहुत सुंदर प्लेस मिल गया हम लोगों को। कभी भी यहाँ आके थोड़ा सा टाइम स्पेंड अपने परिवार के साथ करो और मन खुश हो जाए।
यहाँ पर एक बहुत ही सुंदर सा जिम बना हुआ था और जिम के ऊपर जाने का रास्ता आप देखिए, यहाँ पर शायद ऊपर जाने के बाद योगा वोगा का कोई पोर्शन होगा, ऐसा मुझे लगता है। अभी हम पहली बार ही जा रहे हैं और मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ की सीढ़ियों को जिस तरह से बनाया गया था और जितना पूरा मैदान छोड़ा गया था बच्चों के खेलने के लिए। यहाँ बहुत सारे लोग जो है अपनी फ़ोटोग्राफी कर रहे थे, सो मैंने उनको अवॉइड करने की कोशिश की है। और ऑब्वियसली उत्कर्ष जो है ढलान पर धीरे धीरे नीचे जाने के लिए, उनको तो वैसे ही इन सब चीज़ों में बड़ा मज़ा आता है। कभी फिसल रहे थे, कभी गिर रहे थे, कभी लुढ़क रहे थे, इंजॉय कर रहे थे। और ऊपर से यहाँ से भी नज़ारा बहुत सुंदर लग रहा है, पूरी सिटी जगमग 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 कर रही है। एक चीज़ और बता दूं कि जैसे ही मैंने यहाँ पर एंटर किया था, यहाँ लाइट चली गई थी और लाइट जाने के बाद तो आप जानते ही हो कि ये जितना जगमग जगमग दिख रहा है, ये सब कुछ नहीं दिख रहा था। सो उस टाइम मैं ये कैप्चर नहीं कर पाई थी। ये लौटते टाइम एंट्रेंस गेट का पूरा नज़ारा आप देख रहे हैं, मंदिर के एंट्रेंस गेट का। बाहर की तरफ जो है इस तरह से प्लांट्स लगाए गए हैं और इस तरह से मूर्तियाँ रखी गई हैं और मूर्तियों, हर मूर्ति के आसपास जो है लाइटिंग है, जिसकी वजह से उसका ग्रेस जो है दिख रहा है। बहुत ही सुंदर सी कटिंग है प्लांट्स की, सब ओवरऑल बहुत सुंदर बना है। हम सभी ने बहुत इत्मीनान से देखा, बहुत अच्छे से देखा और अ, बहुत अच्छा लगा हमें यहाँ आकर। अगर आप लोग भी जबलपुर के आसपास रहते हैं, कभी आना है किसी सुंदर सी शाम को अपने परिवार के साथ बिताने के लिए, तो आप इस प्लेस पे ज़रूर आएँ, मंदिर में दर्शन करें, खाना खाएं और यहाँ पर अपने परिवार के साथ आनंद उठाएं। खाना या भोग सिर्फ मंगल और शनिवार को ही मिलता है। शाम से सात बजे से लेके नौ बजे तक का समय है भोग का, उसके बाद भोग फिनिश हो जाता है। तो आप लोग भी प्लान ज़रूर बनाइएगा। और भी नए नए प्लेसेस मैं कैप्चर करूँगी, घूमूंगी, जो भी कभी कुछ मुझे नया दिखेगा मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करती रहूँगी। ओवरऑल मुझे तो ये बहुत बहुत सुंदर लगा। जबलपुर में पाटन में ये स्थित है दोस्तों, और ये बहुत ज़्यादा फेमस है काले हनुमान जी के नाम से। इस मूर्ति में ब्लैक कलर की खड़ी मूर्ति थी हनुमान जी की और वो काले हनुमान जी जो है <laughs> उनको नाम दिया गया है। सो ओवरऑल पूरा अच्छे से घूमने के बाद हम लोग अब यहाँ से विदा ले रहे हैं, अपने घर जा रहे हैं। करीब करीब डेढ़ दो घंटे हम लोगों को लग गया पूरा प्लेस विज़िट करने में, थोड़ा रुकने में, इंजॉय करने में, और बहुत ही अच्छा एक क्वालिटी टाइम हमने अपने परिवार के साथ यहाँ पर स्पेंड किया। अच्छी तरोताज़ा हवा खाई और अब जो है विदाई लेने का समय आ गया है। सो मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन जाने से पहले कहूँगी कि अगर आप लोगों को ये वीडियो सुंदर लगा हो, यूज़फुल लगा हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ से ज़रूर से शेयर कीजिएगा दोस्तों। और इसी तरह अपना प्यार और आशीर्वाद बनाए रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा और खूब खूब इंजॉय कीजिएगा। Bye bye, good night.